The objective of this channel to help you how to trading, investing, and basis of chartpatterns, or consult your financial advisor before taking any investment.
नमस्कार, welcome to your channel chart with trade. आपके स्क्रीन के सामने जो चार्ट ओपन हुआ है ओपन है एच आई एल लिमिटेड का एंड टाइम फ्रेम सिलेक्ट हुआ है मंथली। हम मल्टीपल टाइम एनालिसिस किए कि प्राइस का कैरेक्टर है, प्राइस हमेशा से चैनल को फॉलो करता है। प्राइस अगर ऊपर जाएगा एक अप ट्रेंड चैनल को फॉलो करता है, प्राइस अगर नीचे आएगा एक डाउन ट्रेंड चैनल को फॉलो करता है, प्राइस अगर कंसोलिडेशन करेगा तो एक फ्लैट चैनल के अंदर कंसोलिडेशन करता है। एग्जैक्टली देखिए स्टॉक का प्राइस यहाँ पे ईयर 2009 में बॉटम फॉर्मेशन किया था, उसके बाद यहाँ पे इस अप ट्रेंड चैनल को फॉलो कर रहा है। इस दोनों ग्रीन लाइन के ऊपर फोकस कीजिएगा। जब भी स्टॉक का प्राइस इस चैनल का अपर बाउंड्री को टेस्ट किया है, मल्टीपल टाइम सप्लाई मिला है और लोअर बाउंड्री से देखिए मल्टीपल टाइम डिमांड मिला है। एंड एग्जैक्टली प्राइस देखिए यहाँ पे जो मल्टीयर का अप ट्रेंड चैनल है ना, प्राइस इन बिटवीन यहाँ पे एक रेंज के अंदर कंसोलिडेशन हो रहा है एंड उसका इंपॉर्टेंट support को टेस्ट करने के बाद यहाँ पे कंसोलिडेशन हो रहा है। एंड यहाँ पे जो support आ रहा है वो आ रहा है अंकॉर्ड भी आपका। अगर अभी मैं मंथली चार्ट के ऊपर जो 2020 का लो में अंकॉर्ड भी आपको प्लॉट कर दूंगा रेड लाइन, देखिए act as a important support. अंकॉर्ड भी आप क्या है एंड आप अंकॉर्ड भी आपको कैसे यूज कर सकते हैं, ये भी आपको चैनल में एक सेपरेट वीडियो है, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस वीडियो को देख लीजिएगा। प्राइस देखिए उसका मल्टीयर का एंड इंपॉर्टेंट support के आसपास एक बेस फॉर्मेशन कर रहा है एंड राशो चार्ट जिस टाइप का उसका मल्टीयर का support के आसपास है, जैसे ही प्राइस यहाँ पे इसी रेंज को breakout कर देगा आने वाले टाइम में नेक्स्ट मूवमेंट आ सकता है। ये तो हो गया प्राइस स्ट्रक्चर, जहाँ पे क्लियरली अभी शो कर रहा है प्राइस अभी उसका इंपॉर्टेंट support के आसपास trading कर रहा है एंड रेंज कहाँ पे breakout करेगा आगे हम वीकली चार्ट में एनालिसिस करेंगे। अभी के लिए चलते हैं राशो चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पे मैं H I L limited versus Nifty 500 का राशो चार्ट को ओपन कर लेता हूँ। एंड राशो चार्ट क्या है एंड आप राशो चार्ट को कैसे यूज कर सकते हैं, चैनल में ऑलरेडी सेपरेट वीडियो है, Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे कि देखिए आपके स्क्रीन के सामने अभी राशो चार्ट ओपन हो गया है एंड राशो चार्ट यहाँ पे ईयर 2008 में बॉटम फॉर्मेशन किया था। उसके बाद देखिए राशो चार्ट जब भी इस ब्लू लाइन को टेस्ट किया है हमेशा से राशो चार्ट आउट परफॉर्म किया है, मतलब H I limited Nifty 500 को आउट परफॉर्म किया है। एंड एग्जैक्टली जो ब्लू लाइन राशो चार्ट के लिए एक इंपॉर्टेंट एंड मल्टीयर का support लाइन एंड वही लेवल के आसपास राशो चार्ट अभी trading कर रहा है जो कि सबसे लो रिस्क जोन। एंड जिस टाइप का मल्टीयर का support लाइन के आसपास राशो चार्ट trading कर रहा है, प्रोबेबिलिटी हाई है कि राशो चार्ट अभी उसका लो रिस्क जोन में trading कर रहा है एंड यहाँ से आउट परफॉर्मेंस आ सकता है। अभी हम चलते हैं प्राइस स्ट्रक्चर के ऊपर, जो कि राशो चार्ट को हम मल्टीपल टाइम एनालिसिस कर चुके हैं। राशो चार्ट अगर मल्टीयर का support के आसपास आ जाता है वो कितना पावरफुल हो जाता है। अगर अभी आप क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस के ऊपर सेल्स देखेंगे तो देखिए लास्ट थ्री क्वार्टर में कंपनी कंटिन्यूअसली सेल्स में ग्रोथ कर रहा है। अगर नेट प्रॉफिट देखेंगे, देखिए सितंबर 2023, दिसंबर 23, मार्च 24, तीनों क्वार्टर में कंपनी यहाँ पे लॉस डिक्लेयर कर रहा था, लेकिन पहली बार आफ्टर थ्री क्वार्टर यहाँ पे जून क्वार्टर में थर्टीन करोड़ का प्रॉफिट जनरेट किया है। अगर किसी भी कंपनी का सेल्स एंड ईपीएस में ग्रोथ आ रहा होगा, प्रोबेबिलिटी हाई है कि उसका पॉजिटिव इंपैक्ट प्राइस के ऊपर आएगा। एंड प्राइस स्ट्रक्चर जिस टाइप का शो कर रहा है, राशियो चार्ट जिस टाइप का मल्टी का support के आसपास है, जैसे स्टॉक का प्राइस रेंज को breakout करेगा नेक्स्ट मूवमेंट आ सकता है। अभी के लिए तो हम वाटर टेस्ट क्वांटिटी कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे ट्रेंड कंफर्मेशन तभी होगा जब स्टॉक का प्राइस यहाँ पे रेंज को ब्रेक करेगा। और जो रेंज का अपर बाउंड्री बन रहा है 3200 के आसपास। जैसे स्टॉक का प्राइस यहाँ पे प्राइस जो रेंज कंस्ट्रक्ट किया है, जो कि ब्लू लाइन है, एक्ट एज इंपॉर्टेंट resistance, जहाँ से मल्टीपल टाइम सप्लाई मिला है, वीकली क्लोजिंग अबव 3200 यहाँ पे इस रेंज को प्राइस breakout कर देगा। तब तक यहाँ पे मल्टीयर का support के बेसिस के ऊपर इन ratio chart water test quantity consider कर सकते हैं, लेकिन इसमें बड़ा मूवमेंट तभी आएगा जब वीकली क्लोजिंग आएगा इस रेंज के ऊपर। वीकली नहीं तो डेली क्लोजिंग आने के बाद यहाँ पे प्राइस आउट परफॉर्म कर सकता है। और यहाँ से जो नेक्स्ट टारगेट बनेगा वो बनेगा लाइफ हाई 6700, जो पहला टारगेट यहाँ पे बन सकता है 6700, उससे पहले रुकने वाला नहीं है। जिस टाइप का after strong down trend price यहाँ पे बेस फॉर्मेशन कर रहा है एंड राशियो चार्ट उसका मल्टीयर का support लाइन के आसपास है, बस अभी ट्रिगर का वेट करना है क्लोजिंग अबव 3200, उसके बाद प्राइस यहाँ पे इसी रेंज को breakout कर सकता है। इस लेवल के ऊपर नोट कीजिएगा, breakout के बाद स्टॉक में आउट परफॉर्मेंस आ सकता है। उसी हिसाब से आपका रिस्क रिवार्ड क्वांटिटी मैनेज कीजिएगा और खुद का एनालिसिस को ऐड कीजिएगा। आई होप आप डेटा एनालिसिस समझ पा रहे होंगे। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching.